मेरे हिसाब से तुमको 50-100 एमसीक्यू सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है पर चैप्टर। तुम अगर 20-30 एमसीक्यू भी सॉल्व कर लोगे ना, मतलब 20 एमसीक्यूज बहुत है एक चैप्टर से। हे कॉमर्शियंस, आई होप आपके जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी चल रही होगी। जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर बहुत एक अच्छा रिस्पॉन्स आया, बहुत सारे मेंबर्स नए ऐड हो रहे हैं, वो डेली क्विज को कर रहे हैं, कंसिस्टेंटली जो है प्रैक्टिस करते जा रहे हैं। तो अगर आपको भी ऐसी प्रैक्टिस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, जाकर उसको ज्वाइन कर लो एंड वहाँ पर आपको सारी चीज़ें, सारा मटेरियल फ्री में मिल जाएगा। तो यार आज की इस वीडियो में हम लोग Government Budget के जो क्वेश्चंस है वो करने वाले हैं, पूरे एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यार कैसे एक मिनट के अंदर हम सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो यार जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारे एमसीक्यूज़ को ख़त्म करते हैं। तो चलो यार सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन जाता है that is in dash is the year which begins from first April and ends on thirty first March of the following year. यानी कि हमको नाम बताना है कि ऐसा कौन सा ईयर है जो कि फर्स्ट अप्रैल यानी कि एक अप्रैल यानी कि अप्रैल फूल वाले से स्टार्ट होता है और थर्टी फर्स्ट मार्च पे ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाते हैं तुम्हारा current year, fiscal year, new year and none of this. तो देखो यार न्यू ईयर तो जनवरी से दिसंबर तक चलता है, तो वो चीज़ तो हम नहीं बोल सकते, तो सी ऑप्शन नहीं आएगा, डी ऑप्शन नहीं आएगा। फिस्कल ईयर और करंट ईयर में कंफ्यूजन हो सकता है। तो यार अगर आपने Government Budget को थोड़ा सा भी रीड किया हो तो वहाँ पर फिस्कल ईयर फर्स्ट में डेफिनेशन में दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो जाएगा फिस्कल ईयर। फिस्कल ईयर का मतलब ये होता है कि एक फाइनेंशियल ईयर होता है जहाँ पर सारी गवर्नमेंट जो है वो काम करती हैं, तो अप्रैल टू मार्च हमारा वर्किंग एरिया होता है, तो ये सब लोग बेसिकली जानते हैं। तो ईजी था यार, आगे बढ़ते हैं। Which objective of government budget increases the equality in the society? ऐसा कौन सा ऑब्जेक्टिव होता है जिससे सोसाइटी में इक्वालिटी आती है? तो इसमें आते हैं ऑप्शंस तुम्हारे redistribution of income and wealth, economic stability, allocation of resources and economic growth. चार ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर लास्ट वाले ऑप्शन पे चलते हैं। इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो सकता। देखो इकोनॉमिक ग्रोथ से तुमको क्या पता चल रहा है कि तुम जीडीपी से रिलेटेड कुछ बात कर रहे हो या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बात कर रहे हो। तो इकोनॉमिक ग्रोथ में इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बात होती है। एलोकेशन ऑफ रिसोर्स यानी कि आप रिसोर्सेज दे रहे हो जो गरीब लोग हैं उनको, पर इससे आपकी इक्वालिटी सॉल्व नहीं हो रही है, ठीक है, आप बस रिसोर्सेज उनको दे रहे हो। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का मतलब होता है कि भाई तुम जीडीपी पे फोकस कर रहे हो कि जीडीपी तुम्हारा सही है कि नहीं, तुम्हारे प्राइस ज़्यादा नहीं इंक्रीज हो, तो वो स्टेबिलिटी कर रहे हो तुम, ठीक है। Redistribution of income and wealth, redistribution of income and wealth का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। यहाँ पर जो अमीर लोग हैं उनसे टैक्स लिया जाता है, उनके जो सैलरी होती है, जो उनकी इनकम होती है बिजनेसमैन की, उससे कट कर लिया जाता है पैसा as a form of tax, जिसको तुम इनकम टैक्स बोलते हो। उसका जो यूज़ है वो पुअर की बेनिफिट के लिए किया जाता है, उनके डेवलपमेंट के लिए किया जाता है। तो इससे क्या हो रहा है कि एक इक्वालिटी बना के रख रहे हैं हम इनकम एंड वेल्थ की। क्लियर है बात? तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है that will be your correct answer. तो ए जो है तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात? कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in India the constitution requires central government to prepare annual financial statement that is government budget of the country. यानी कि भाई यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को बोलते हैं कि आप एक Government बजट बनाओ। In India dash department of government prepares annual budget statement. कौन सा डिपार्टमेंट है जो कि Government बजट बनाता है? इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, यहाँ पर जब देख रहे होंगे तो यहाँ पर अकाउंट्स तो नहीं आएगा भाई, देखो अकाउंट्स नहीं आ सकता, अकाउंट जो है तुम्हें दिया हुआ है वो कैसे जाएगा, मतलब अकाउंट्स कोई डिपार्टमेंट होता है क्या, कुछ भी। यहाँ पर आरबीआई आता है तो आरबीआई एक लग सकता है तुमको कि भाई आरबीआई जो है वो सुप्रीम अथॉरिटी है, एपेक्स बैंक है, तो वहाँ पर वो जो है सब कुछ बनाता होगा। पर यहाँ पर ये चीज़ गलत है क्योंकि ये जो आरबीआई है इसको सिर्फ बैंकिंग से मतलब होता है, इसको बजट से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है पर ये सब चीज़ों में नहीं ध्यान नहीं देता, ठीक है। तो ये भी कट हो गया। इनकम टैक्स वाले भैया टैक्स काटते हैं, जिसके पास ज़्यादा पैसा हो उसके पास जाएंगे, इनकम टैक्स की चेकिंग करेंगे। तो बेसिकली हमारे पास बचा क्या, एक फाइनेंस डिपार्टमेंट बचा। तो ये जो फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है ये पूरा सब कुछ बनाता है। क्लियर है बात? इसको याद रखना, ये तुम्हारे करंट, ये स्टैटिक जीके में भी आ सकता है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। Now the next is which part of government shows the current receipts. पहले तो भाई करंट रिसीट्स का मतलब अपने मन में बिल्कुल ऐसे याद कर लो, ऐसे करके ये होता है। मैं बता देता हूँ, तुम वीडियो पॉज कर रहे हो मुझे पता है, तुम सॉल्व करो। देखो करंट रिसीट्स का मतलब ये हो जाता है ऐसे रिसीट्स जहाँ पर ना तो तुम्हारी लाइबिलिटीज़ पे कोई असर आता है, ना तो तुम्हारे एसेट्स पे कोई असर आता है। यानी कि रिसीट्स है तो रिसीट्स का मतलब क्या, इनकम आएगी। तो ना तो तुम्हारा एसेट बेच करके इनकम आ रही है, ना तो किसी से लोन लेकर के इनकम आ रही है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें जब भी होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं भाई, वो करंट नहीं कैपिटल रिसीट्स होती हैं। तो क्या करंट रिसीट्स इसमें से कौन सी हो जाएगी, बेसिकली कैपिटल तो वर्ड आ नहीं सकता। जब भी तुम्हें पूरे चैप्टर में कैपिटल वर्ड दिखे हमेशा याद रखना वो एसेट और लाइबिलिटी से रिलेटेड होगा। या तो वहाँ पर एसेट सेल या परचेज होगा, या तो लाइबिलिटी कम ज़्यादा हो रही होगी, या तो हम कोई बिल्डिंग बना रहे होंगे, या तो बिल्डिंग को बेच रहे होंगे, या तो फिर किसी से लोन ले रहे होंगे, या तो लोन दे रहे होंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा एसेट और लाइबिलिटी। तो यहाँ पर कैपिटल वर्ड जब भी आएगा तो ये देखना। तो यहाँ पर करंट वर्ड आया, तो करंट वर्ड जब भी आएगा तो that is related to revenue. तो मैंने ऑप्शन भी नहीं देखे, तो मैंने डायरेक्टली यहाँ पर क्या किया, जो रेवेन्यू है उसको मैंने टिक कर दिया यहाँ पर। तो रेवेन्यू यानी कि जो कि रिकरिंग इन नेचर होता है, तो यहाँ पर करंट रिसीप्ट भी रिकरिंग इन नेचर होती है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ आ जाता है हमारा, Dash items are those items which do not create any liability और do not lead to reduction in assets. ना जो कि ना तो आ, वो ऐसे आइटम जो कि ना तो लाइबिलिटी क्रिएट कर रहे हैं ना तो रिड्यूस कर रहे हैं तुम्हारे एसेट्स को। अभी बताया यार, अभी जस्ट बताया कि अगर कभी भी कोई भी चीज़ एसेट और लाइबिलिटी फ़र्क नहीं डाल रही तो हमेशा रेवेन्यू नेचर की होगी। एंड यहाँ पर अगर तुम ध्यान से देखोगे तो डी ऑप्शन तुम्हारा डायरेक्टली दिख रहा है, तो बाकी ऑप्शंस को तुम देखो ही मत। यहाँ पर कैपिटल दिया गया है तो वो तो भाई इसका उल्टा होता है। डेवलपमेंटल और नॉन डेवलपमेंटल तो पढ़ा ही नहीं है, पूरे चैप्टर में नहीं था, तो ये कैसे ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कॉमन सेंस अपन को यूज़ करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं यार सिक्स्थ क्वेश्चन पे। Disinvestment of government companies and borrowings from World Bank comes under dash of the government. तुम क्या कर रहे हो, डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हो। डिसइन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन याद कर लेना। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है जब गवर्नमेंट अपनी कंपनी के शेयर्स पब्लिक प्राइवेट कंपनीज को बेच देती है, ठीक है। And borrowings from World Bank, तो अगर वो अपने शेयर्स बेच रही है तो पैसा मिलेगा उसको, तो पैसा मिल रहा है। बोरिंग कर रही है वर्ल्ड बैंक से, यानी कि लोन ले रही है, यानी कि पैसा आ रहा है, तो रिसीट्स हो रही है यहाँ पर। तो किस टाइप की रिसीट्स होंगी? तो रेवेन्यू रिसीट्स तो नहीं हो सकती क्योंकि हमारी लाइबिलिटी जो है वो बढ़ रही है। आप किसी से लोन ले रहे हो, आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही है, तो डी ऑप्शन नहीं हो सकता। लोन रिसीप्ट्स नाम की कोई चीज़ मैंने अभी तक सुनी नहीं है तो मैं इसको नहीं करूँगा। टोटल रिसीट्स में सारी रिसीट्स आ जाती हैं तो उसको भी मैं नहीं कर सकता। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, कैपिटल रिसीट्स, क्योंकि इससे लाइबिलिटी हमारी बढ़ रही है, एसेट हमारा रिड्यूस हो रहा है, शेयर्स रिड्यूस हो रहे हैं ना, डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेवन क्वेश्चन आ जाता है हमारा। तो यहाँ पर zero dash means that the government has to resort to borrowings only to make interest payments. भाई मतलब ना ऐसे कठिन कठिन शब्द यूज़ करते हैं, तुम इन कठिन शब्द को छोड़ दो, ठीक है। मैं यहाँ पर उसका मीनिंग भी तुमको नहीं बताऊंगा, मुझे पता है एक्चुअली, लेकिन तो मैं बताऊंगा नहीं, मैं तुमको उसके बिना भी सॉल्व करवा दूंगा ये क्वेश्चन। यहाँ पर क्या है, जीरो डैश, जीरो का मतलब भी कुछ समझ में नहीं आ रहा, डैश का मतलब भी कुछ समझ में नहीं आ रहा, मीन्स हाँ ये समझ में आया, that the government, government समझ में आया, has to resort, resort word समझ में आया, द बोरिंग्स, ठीक है, रिजॉर्ट टू बोरिंग्स करना पड़ेगा, कुछ रिजॉर्ट का मतलब होगा, वो वाला रिजॉर्ट मत समझ लेना, ठीक है। तो resort to borrowings only to make interest payments, यानी कि यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट्स करने के लिए कौन सी चीज़ यूज़ हो रही है। याद करो पूरे चैप्टर में तुमने इंटरेस्ट पेमेंट से रिलेटेड कहाँ पर चीज़ सुनी थी। अगर तुम ध्यान से अगर तुमने चैप्टर को रीड किया होगा तो तुमने तीन तरीके के डेफिशिट पढ़े होंगे, एक होता है फिस्कल, रेवेन्यू और प्राइमरी डेफिशिट। तो यहाँ पर जो प्राइमरी डेफिशिट होता है उसका अगर तुम्हें फॉर्मूला भी याद होगा ना तो fiscal deficit minus interest payments होता है, यानी कि यहाँ पर जीरो फिस्कल डेफिशिट कब होता है, जब हमको इंटरेस्ट पेमेंट्स करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हो जाता है, तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्राइमरी डेफिशिट। तो यार देखो ज़रूरी नहीं है कि तुम बहुत ही ज़्यादा पढ़ के जाओ, तुमको थोड़ा सा कॉमन सेंस भी लगा लो तो तुमको समझ में आएगा कि अच्छा ये चीज़ यहाँ पर थी तो यही चीज़ होगी, ठीक है। तो यहाँ पर एमसीक्यू में यही फ़र्क, मतलब एक एडवांटेज होता है तुम्हारे पास, ठीक है। तो फिस्क प्राइमरी डेफिशिट इज और करेक्ट आंसर।
A government budget shows primary deficit of 6500 crore rupees, ठीक है, 6500 करोड़ का प्राइमरी डेफिशिएट दिखाया गया है। The revenue expenditure on interest payment, ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट कितनी है, 400 करोड़ है। फिस्कल डेफिशिएट कितना होगा? बहुत ईजी क्वेश्चन है। तुमको यहाँ पर भाई क्या करना पड़ेगा, एक फॉर्मूला बता देता हूँ मैं जो कि तुम्हारी बुक में दिया गया है। प्राइमरी डेफिशिएट, इसका फॉर्मूला क्या होता है, फिस्कल डेफिशिएट एफडी लिख देता हूँ माइनस इंटरेस्ट पेमेंट्स। अब भाई तुमको क्या निकालना है यहाँ पर, ये चीज़ दी है, ये चीज़ दी है, एफडी निकालना है। इतना तो पता ही हो गया कि यार अगर एफडी निकालना है तो तुमको प्राइमरी डेफिशिएट यानी कि पीडी में प्लस कर देना पड़ेगा इंटरेस्ट पेमेंट्स को। तो यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखता हूँ तो यहाँ पर जो 6500 है उसमें तुम 400 प्लस कर दोगे तो five plus four six thousand nine hundred crore रुपया होगा। तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है that will be your correct answer. अब तुम बोलोगे 6800 है तो वो मिसप्रिंट हो गया है, तो उसको मैं यहाँ पर सही कर देता हूँ, इसको 6900 करके मैंने इसको टिक कर दिया, ठीक है। तो तुमको नंबर से कोई दिक्कत नहीं, तुमको बस कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि ये जो क्वेश्चन है इसको ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आएगा C, that is 6900 crore. Okay, अब आता है भाई तुम्हारे असर्शन रीज़न में। तो असर्शन रीज़न बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकते हैं भाई तुम्हारे एग्जाम में। Government budget is an annual statement, ये नाइन्थ वाला क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ, असर्शन पढ़ रहा हूँ। Government budget is an annual estimated statement of revenue and expenditure during the coming fiscal year. तो सबसे पहले जब भी हम असर्शन रीजन को कर रहे होते हैं, the first trick is that you should read the sentence और तुमको ये देखना है कि वो करेक्ट है या नहीं। उसके बाद देखेंगे कि वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं। पहले देखो करेक्ट है कि नहीं दोनों स्टेटमेंट। तो यहाँ पर जो Government Budget है इसने बोला है कि वो एक एनुअल स्टेटमेंट है, एस्टिमेटेड स्टेटमेंट है जहां पर रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर को रिकॉर्ड किया जाता है during the coming, coming fiscal year. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ये करेक्ट है, ठीक है। Through the government budget it tries to reduce the regional variations. तो अगर आपने ऑब्जेक्टिव्स देखे होंगे Government Budget के, वहाँ पर हम रीजनल डिस्पैरिटीज़ को ख़त्म करते हैं, यानी कि गाँव से ज़्यादा शहर में, गांव में भी इंफ्रास्ट्रक्चर करते, शहर में भी इंफ्रास्ट्रक्चर करते, ताकि वहाँ जो रीजनल डिफरेंसेस है वो ख़त्म हो सके। तो ये सेंटेंस भी बिल्कुल करेक्ट है। एंड पहले हमको गवर्नमेंट डेफिन-, गवर्नमेंट की डेफिनेशन बताई गई, उसके बाद बजट के जो ऑब्जेक्टिव बताए गए, तो दोनों बिल्कुल सही है, दोनों करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली जा करके जो ए ऑप्शन है उसको टिक मार्क कर दूंगा। क्लियर है बात? कोई भी दिक्कत आए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो और, आ, क्या है अपना Instagram पे डीएम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। टेंथ क्वेश्चन आता है भाई। टेंथ क्वेश्चन में क्या आ जाता है जल्दी से देखते हैं। अब यहाँ पर जो है fiscal deficit is greater than budgetary deficit. Fiscal deficit का मतलब जानते हो, फिस्कल डेफिशिएट मतलब होता है total expenditure minus total receipts, बड़ी चीज़ होती है। Budgetary deficit is little bit छोटा वाला, ठीक है। तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट। तो फिस्कल डेफिशिएट बड़ा होता है भाई।
क्योंकि इसमें टोटल ही आ गया ना, मतलब फिस्कल डेफिसिट के फॉर्मूले में तो टोटल ही रिसीट्स दे दी, तो अब टोटल से बड़ा क्या होगा, समझ में आ रहा है ये चीज़। Fiscal deficit is the borrowing from Reserve Bank of India plus other liabilities of the government to meet its expenditure. देखो क्या होता है जब भी अपन फिस्कल डेफिसिट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अपन क्या ऊपर बहुत बड़ा डेफिसिट आ चुका है कि भाई हमारे जो एक्सपेंडिचर है बहुत ज़्यादा, खर्चे हमारे बहुत ज़्यादा हैं, हमारे पास जो रिसीट्स है वो कम है, हम क्या करेंगे खुद सोचो, हम या तो लोन लेंगे या तो अपनी नई करेंसी छापेंगे, ठीक है। ये दो चीज़ें होती है। अगर तुमने Government Budget का चैप्टर अच्छे से देखोगे, संदीप गर्ग में ही देखोगे, तो वहाँ पर तुमको मिल जाएगा उसके क्या, अ, इम्प्लीकेशंस नहीं बोल सकते, उसके क्या तोड़ है, तोड़, अरे बड़ी हिंदी हो जाती है, तोड़ नहीं बोलते उसको, उसको बोलते हैं कि इसके, इसको कैसे ख़त्म किया जाए, फिस्कल डेफिसिट को कैसे ख़त्म किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है कि आप जो या तो नई करेंसी छापो, ठीक है, जिसको हम फाइनेंसिंग बोलते हैं, और दूसरी चीज़ आती है कि तुम भाई लोन लो, जिसको हम बोरिंग बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, सबसे बड़ी बात, और दोनों करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। क्यों? क्योंकि पहले में फिस्कल डेफिशिएट, फिस्कल डेफिशिएट को बताया गया कि वो बजटरी डेफिशिएट बड़ा है, और उसके बाद उसका रीज़न भी बताया गया कि क्यों बड़ा है, क्योंकि भाई आप बोरिंग ले रहे हो सबसे और फिर नई करेंसी भी छाप रहे हो, तो दोनों चीज़ें बताई गई। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। अब इलेवेंथ वाले पे जाते हैं। Read the following statement assertion reason, वही चीज़ है, फिर से असर्शन रीज़न का है। असर्शन देखते हैं। Highway and road work announced in Kerala, sorry Kerala, Tamil Nadu, West Bengal and Assam in budget 2021। तो यहाँ पर हाईवे और रोड वर्क हुआ है, ये चीज़ क्यों लिखी है ये भी थोड़ा समझना, क्योंकि यहाँ पर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात की जा रही है। अब सेकंड देखते हैं। Such announcements will increase the revenue expenditure of the government. देखो सिंपल सी बात है यार, अगर आप रोड बना रहे हो, आप हाईवे बना रहे हो, तो वहाँ पर कैपिटल आपका जो बढ़ेगा, आपका एसेट बढ़ेगा, गवर्नमेंट के पास जो एसेट्स है वो इंक्रीज होंगे, और उसके कारण क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो बढ़ेगा, ना कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, क्योंकि हमारे एसेट्स पे फ़र्क आ रहा है। तो यहाँ पर हम बेसिकली क्या कहेंगे, हमारा जो सेकंड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल गलत है। तो रीज़न तो गलत हो गया और असर्शन जो है वो ट्रू है। तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन है that is A is true but R is false, वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। तो चलो यार आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर आता है which of the following is an example of direct tax. तो डायरेक्ट टैक्स का यहाँ पर हमको एग्जाम्पल देखना है। VAT that is value added tax. तो यहाँ पर आप जानते होंगे कि ये तो भाई इनडायरेक्ट टैक्स ही होते हैं, हम डायरेक्टली पे नहीं करते। तो डायरेक्ट टैक्स का अगर आपको मतलब पता हो कि भाई डायरेक्टली पे करा जाता है गवर्नमेंट को। एक्साइज ड्यूटी भी डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं होते, हम अलग से पे करते हैं। एंटरटेनमेंट टैक्स भी नहीं होता, पर जो लास्ट ऑप्शन है दैट इज वेल्थ टैक्स, वो डायरेक्टली हम जो है गवर्नमेंट को पे करते हैं। डायरेक्टली वेल्थ टैक्स, जैसे इनकम टैक्स होता है वैसे ही वेल्थ टैक्स होता है, तो यहाँ पर डायरेक्टली वो गवर्नमेंट को पे किया जाता है।
ठीक है। Now the next is the primary deficit in a government budget will be zero when revenue deficit is zero, net interest payment are zero, fiscal deficit is zero and fiscal deficit is equal to interest payment. देखो ध्यान समझना, देखो यही चीज़ मैंने कल जो एक करा था, हमने जो कल जो एम सी क्यूज़ करे थे फाइनेंशियल मैनेजमेंट के, उसमें बताया था कि कभी-कभी ना पेपर में ही आपको आंसर दिया होता है। अगर आप हमारा एक एम सी क्यू अभी देखो ना, अगर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर ऊपर जा करके, तो सेवेंथ क्वेश्चन में हमने जो पढ़ा था ना, zero dash means the government has to resort the borrowing, जिसमें रिजॉर्ट वर्ड आया था, ठीक है, वहाँ पर ही ये चीज़ दिया हुआ था कि यहाँ पर जो फिस्कल डेफिशिएट है उसके कारण ही हमारा जो प्राइमरी डेफिशिएट है उसमें ये दिक्कत आती है, ठीक है। तो अगर हम इसको फिर से पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, तो यहाँ पर जो the primary deficit in a government budget will be zero, तो एक तरीके का सेम ही क्वेश्चन हो गया कि कब होता है वो, जब फिस्कल डेफिशिएट जो होता है वो जीरो होता है। तो आपको सिंपली ये चीज़ समझना पड़ेगा कि जब भी फिस्कल डेफिशिएट जीरो होगा तो प्राइमरी डेफिशिएट अपने आप जीरो हो जाएगा, पर ऐसा कभी होगा नहीं, क्योंकि हर बार भैया हम लोग खर्चा जो है वो ज़्यादा कर रहे हैं, इनकम कम आ रही है। देखो ऐसा क्यों होता है, इसका एक ध्यान से पॉइंट समझना। गवर्नमेंट जो होती है ना, वो हम कभी भी ऐसा नहीं होगा कभी भी कि हमने बाहर से कभी लोन लेना ही ना पड़े। हमेशा हमारे जो खर्चे होंगे, गवर्नमेंट के खर्चे हमेशा ज़्यादा होंगे हमारी जो रिसीट्स है उससे। पर आप लोग अब बोलोगे यार 140 करोड़ लोग हैं वो इतना ज़्यादा टैक्स पे कर रहे हैं, उसके बाद भी ऐसा हो रहा है। चलो ठीक है, 100 उसमें से 40 करोड़ रुपए समझ लो, सा-, 40 करोड़ लोग टैक्स नहीं दे रहे, पर 100 करोड़ लोग जो टैक्स दे रहे हैं ना, 100 करोड़ लोग सोचा यार कितना ज़्यादा टैक्स देते हैं, दस दस हज़ार बीस बीस हज़ार टैक्स दे रहे, कितना पैसा आ रहा है, तब भी हम लोग डेट में रहते हैं। गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहती कि हमारा जो इनकम है वो ज़्यादा हो एक्सपेंडिचर से, वरना लोग टैक्स देना बंद कर देंगे। समझ में आ रहा है? तो ये इसका लॉजिक होता है, इसलिए हमेशा एक्सपेंडिचर हमेशा ज़्यादा दिखाया जाता है, इनकम हमेशा कम दिखाई जाती है। कोविड का टाइम आया था, इतना पैसा है हमारे पास, तब भी लोगों की सैलरी काटी जा रही है, उससे कहा जा रहा है कि अब कोविड के लिए हम पैसा लेकर के आएंगे। तो समझ में आ रहा है ये चीज़। तो गवर्नमेंट हमेशा खर्चे ज़्यादा दिखाती है, इनकम हमेशा कम दिखाती है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। Now the next is another implication of fiscal deficit is, कि अनदर इम्प्लीकेशन क्या होता है, अगर फिस्कल डेफिशिएट होने से क्या होता है, ये चीज़ हमको बताना है। It does not affect the financial burden for future generation. देखो यार, फिस्कल डेफिशिएट का मतलब क्या होता है कि आपका एक्सपेंडिचर ज़्यादा इनकम से, तो भाई अफेक्ट तो करेगा फ्यूचर में, क्योंकि आप और लोन लोगे, उसके लिए और लोन लोगे तो इंटरेस्ट भी पेमेंट करना पड़ेगा। क्लियर है बात? तो यहाँ पर ये चीज़ दिक्कत करती है। It decreases the financial burden for future generation. देखो फाइनेंशियल बर्डन जो है फ्यूचर जनरेशन के लिए वो डिक्रीज होगा नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर डिक्रीज कैसे होगा, अगर आप और लोन लेते जाओगे लेते जाओगे बोरिंग्स करते जाओगे तो कहाँ सही होगा, तो ये भी हम नहीं बोल सकते। थर्ड ऑप्शन आता है it increases the financial burden for future generation, हो सकता है, पर मैं चौथा ऑप्शन भी पढ़ूंगा, that is it maintains financial burden for the future generation. देखो मेंटेन तो नहीं करता, इंक्रीज ही करेगा, क्योंकि अगर आज आपके पास fi-, अ, फिस्कल डेफिशिएट आ रहा है, यानी कि आपने साल भर में टोटल जो एक्सपेंडिचर था आपका ज़्यादा था, टोटल रिसीट से आपका बहुत ज़्यादा खर्चा आ रहा था, इसके कारण क्या होगा, आपको और बोरिंग बोरिंग करते जाओगे करते जाओगे करते जाओगे तो वो इंक्रीज ही करेगा, डिक्रीज नहीं करेगा, क्योंकि हर चीज़ में इंटरेस्ट पेमेंट होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या जाएगा, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ना हमारा लास्ट आता है, that is a general knowledge question only. Um, देख लेते हैं। तो डॉग की आवाज़ आने लगी है फिर से, तो उसको इग्नोर करना। Who presents the union budget in parliament? Parliament में यूनियन बजट कौन शो करता है, कौन प्रेजेंट करता है? डिफेंस मिनिस्टर, भाई मत लिख के जाना, डिफेंस मिनिस्टर यार कैसे करेगा बताओ बजट, उसको कुछ पता ही नहीं है, उसको तो आर्मी का पता है सब कुछ, तो डिफेंस मिनिस्टर नहीं कर सकता। होम मिनिस्टर भी नहीं कर सकता, क्योंकि होम मिनिस्टर जो है हमारे जो डेली जो होते हैं होम के इश्यूज होते हैं वो सब सॉल्व करता है। होम मतलब घर के नहीं, कंट्री के issues day to day. Commerce and textile वाला भी नहीं कर सकता, टेक्सटाइल वाला भाई कपड़े बेचने वाला बंदा है वो यार कहाँ से करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कपड़ों से रिलेटेड वो करता है टेक्सटाइल में। तो यहाँ पर एक ही बंदा बचता है, दैट इज़ फाइनेंस मिनिस्टर। और इसका हमने एक एमसीक्यू शुरू में भी सॉल्व किया था कि जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है वो बजट बनाता है, तो अगर बजट फाइनेंस डिपार्टमेंट बना रहा है तो फाइनेंस मिनिस्टर ही ऑफकोर्स उसको शो करेगा, ठीक है। तो ऐसे करके हमारा जितना भी बजट है वो कंप्लीट हो गया है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर आपसे एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ कि यार प्रैक्टिस जो है वो कंसिस्टेंटली करते रहो भाई, भौंक लो यार, तुम भौंक ही लो पूरा, यहाँ पर वीडियो ख़त्म होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर यार मैं एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ कि अगर तुमने अभी तक क्वेश्चन सॉल्व करना चालू नहीं किया है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, और अगर तुमने अभी तक अपनी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं करी है, तो यार मौका अभी भी है। डेट मेरे हिसाब से आ चुकी है, तुम सबको पता चल चुका है कि यार जो फोर्टीन है, फिफ्टीन है, सिक्सटीन है, यहाँ पर जो है तुम्हारे एग्जाम चालू हो जाएंगे, यानी कि फोर्टीन ऑफ जुलाई से एग्जाम चालू है। तो यार यहाँ पर तुमको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि तुम्हारी प्रिपरेशन अच्छे से होती रहे, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यू सॉल्व करो यार। मेरे हिसाब से तुमको पचास सौ एम सी क्यू सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है पर चैप्टर। तुम अगर बीस तीस एम सी क्यू भी सॉल्व कर लोगे ना, मतलब ट्वेंटी एम सी क्यूज़ बहुत है एक चैप्टर से। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यार तुमको एक सब्जेक्ट में कितने आएंगे, फोर्टी एम सी क्यूज़ आएंगे। अब फोर्टी एम सी क्यूज़ में इतने सारे चैप्टर्स हैं, सबसे एक दो एक दो एम सी क्यूज़ ही आएंगे। तो अगर तुम एक चैप्टर से बीस एम सी क्यू भी कर रहे हो तो तुम्हारी प्रोबेबिलिटी बहुत बढ़ जाती है कि तुम यार तुम एग्जाम बहुत अच्छा करके आओगे, ठीक है। तो ट्वेंटी एम सी क्यूज़ पर कर लो, अगर तुमको कम लग रहा है तो तीस कर लो भाई, चालीस कर लो, पर ऐसे सौ एम सी क्यू करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर यार आज की वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।